Hello students, this is Sonia. Welcome back with another video. आज हम करने वाले हैं exercise 2.3 का question number 1. So let's start. Question number 1, find 1 by 4 of 1 by 4, 3 upon 5 and 4 by 3. तो यहने इनका हमें क्या करना है? 1 by 4 find out करना है. So first part है, देखिए कैसे write-on करेंगे? 1 by 4 of का मतलब क्या होता है? Multiply हो जाएगा. First part है, हमारा A, तो जहाँ पर A ही लिख लेते हैं. तो 1 by 4 इसका हमें find out करना है. इससे पहले जो हमने exercise 2.2 क्या था, उसमें हमें इस तरीके से दिया था? कि जैसे 1 by 2 of 3, ठीक है, इस तरीके से. तो यह क्या हमारा क्या था? कि whole number की multiplication थी इसके साथ fraction के साथ. इस exercise में क्या होगा? fraction की, fraction से ही multiply करनी है. तो जब भी हम इस तरीके से multiply करेंगे, तो यह देखिए हमारा numerator है, यह भी हमारा क्या है? numerator है, यह हमारा denominator हो जाएगा, तो यह भी क्या है? denominator. तो numerator की multiply हमेंशा numerator से होती है, और denominator की multiply हमेंशा denominator से होगी. तो देखिए यहां पर क्या आ जाएगा 1 x 1 अपोन में 4 x 4 क्या हो जाएगा 16 अगर हम compare करते हैं यह हमारा numerator है और यह हमारा denominator है अगर इनको हम compare करते हैं तो यह जो fraction है वो किस form में है यह यह हमारा proper fraction है क्योंकि इसमें जो numerator है वो less than है से denominator क्यों से कितना हो जाएगा 1 x 1 60 clear ऐसे हम बात कर लेते हैं B part की B part में क्या दिया है आपको 1 x 4 of 3 upon 5 अगें क्या होगा numerator की numerator से multiply होगी and denominator की denominator से तो 3 x 3 upon 4 5 से क्या हो जाएगा 20 clear now move करते हैं part C की तरफ अब देखिए C में क्या दिया है 1 x 4 final करना है हमें कि इसका 4 upon 3 का अब देखिए यहां तो हम simply cancel out भी कर सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि denominator को हम denominator से divide करते हैं तो यह cancel out हो जाएगा आपस में यहां तो हम इसको cancel out करके कर सकते हैं नहीं तो हम क्या करेंगे simply यह से multiply करते हैं आ रहे हैं ऐसे करेंगे तो क्या आजएगा 4 1s 4 upon में क्या आजएगा 4 3s 12 clear ठीक है तो अब देखिए यहां पर यह 4 upon 12 है तो इन्हें हमें convert करना होगा इन्हें प्रोपर fraction यहां हम कह सकते हैं simplest form है अब देखिए 4 और नीचे कितना है 12 तो दोने ही 4 की टेबल से divisible है 4 1s 4, 4 3s are 12 so your answer will be 1 upon 3 clear now move करते हैं part 2 की तरफ यहांने इसी का part 2 1 by 7 of 2 upon 9 and 6 upon 5 and 3 upon 10 तो देखिए 1st part में क्या जाएगा इसका हम यह 1 upon 7 find out करना है कि 2 by 9 का तो सेम हो जाएगा numerator की numerator से multiply and denominator की denominator से so 2 1s are 2 upon 7 9s are 63 तो यह हमारा क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा clear अगर आपका जो हमारा यह answer जो है proper fraction की form में ना के simply proper fraction में आ जाए तो उसे हमें convert करना होता है in big fraction में clear तो यहां पर देखिए 6 upon 5 का find out करना है so 1 upon 7 of 6 upon 5 हमें यह find out करना है तो अगें denominator की multiply numerator से हो जाएगी and denominator की multiply denominator से 6 1s क्या हो जाएगा 6 and 7 5s कितना आ जाएगा 35 चेक भी कर लेंगे हम कि क्या यह same table से divide होते हैं तो 635 किसी भी table में एक साथ नहीं आते तो यह नहीं होगा तो 6 upon 35 यह हमारा क्या हो जाएगा answer हो जाएगा now move करते हैं part C की तरफ अब देखने हैं 1 upon 7 find out करने हमें 3 by 10 का again numerator की multiply numerator से and denominator की multiply denominator से 3 जाएगा 3 10 7 जा कितना हो जाएगा 70 और यह किसी भी common table से divisible नहीं है so हमारे यही answer हो जाएगा clear so this was your question number 1 from your exercise number 2.3 and do watch my next video for more questions thank you and bye bye for now